नमस्कार दोस्तों, RPSC 2nd grade paper first के अंदर हम देख रहे थे राजनीति विज्ञान। राजनीति विज्ञान की हमारी ये क्लास नंबर पाँच रहेगी, जिसके अंदर आज हम देखने वाले हैं मौलिक अधिकार। मित्रों, मौलिक अधिकार बहुत बड़ा टॉपिक है, इसलिए हम इसको दो भागों के अंदर यानी दो क्लासों के अंदर कंप्लीट है जो देखेंगे। इसके साथ अगर आप जो भी क्लास यहाँ पर होती है उनकी पीडीएफ के द्वारा नोट्स बनाना चाहते हैं तो Kuchaman online classes app download करके वहाँ पर स्टोर में जाकर RPSC 2nd grade के नाम से, पेपर फेस्ट के नाम से आपको मिल जाएगा फोल्डर, जिसके द्वारा आप सभी नाम मात्र के चार्ज के साथ पीडीएफ हर क्लास के बाद वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी मित्रों। तो चलते हैं आज की क्लास की ओर। एक बार सभी मित्रों से मेरा अनुरोध रहेगा कि वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं सबसे पहले मित्रों, आज हम बात करेंगे मौलिक अधिकार, मूल अधिकारों की। तो सबसे पहले बात करते हैं कि संविधान के कौन से भाग के अंदर मूल अधिकार है। तो संविधान के भाग नंबर तीन के अंदर मूल अधिकार है दोस्तों। मूल अधिकार है, इनका जो वर्णन है वो किया गया है अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस के मध्य। अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस पर आपको क्या मिलेंगे? मौलिक अधिकार। हमारे जो यहाँ पे मौलिक अधिकार है वो अमेरिका से प्रेरित है, यानी कि जो अमेरिका के मौलिक अधिकार है उनसे मिलते जुलते उनसे लिए गए मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकारों को संविधान का मैग्ना कार्टा कहते हैं। संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि सबसे पहले मौलिक अधिकारों की मांग दो सॉरी बारह सौ पंद्रह ईस्वी में ब्रिटेन में मैग्ना कार्टा अधिकार पत्र के अंतर्गत उठाई गई थी। इसी वजह से संविधान के मैग्ना कार्टा किनको कहा जाता है? मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों को कहा जाता है। अब बात करते हैं कि मौलिक अधिकार या मूल अधिकार का अर्थ क्या होता है, क्या चीज है ये। तो ऐसे अधिकार जो जीवन जीने, जो जीवन के सर्वांगीण विकास हेतु अति आवश्यक होते हैं और उनके पीछे किसी समाज, राज्य, देश की कानूनी बाधाएं लागू होती है, उन्हें मौलिक अधिकार कहा जाता है। हम जीवन जीते हैं तो जीवन जीने के लिए सर्वांगीण विकास चाहिए और सर्वांगीण विकास जीवन जीने के लिए आवश्यक होता है। तो ऐसे अधिकार जो हमारे जीवन के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक है दोस्तों, ये सर्वांगीण जीवन जीने के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक है, लेकिन इनके पीछे कुछ कानूनी सीमाएं, कुछ कानूनी बाधाएं लागू होती है। चाहे राज्य हो, चाहे देश हो, चाहे समाज हो, सबके पीछे जो भी मौलिक अधिकार है वो मूल अधिकार है, उनमें कुछ कानूनी बाधाएं होती है जिनके द्वारा आप अपना चाहे जीवन हो चाहे सर्वांगीण विकास हो वो नहीं कर पाते हो, उन्हीं को कहा जाता है मूल अधिकार, मौलिक अधिकार। यहां पर बहुत सारे मित्र ये मांग उठा रहे हैं, मौलिक अधिकार तो हमें समझ में आ गया, लेकिन मानव अधिकार आगे आएगा बहुत जगह मानव अधिकार, तो ये मानव अधिकार क्या होता है दोस्तों? देखिए, ऐसे अधिकार जो व्यक्ति अथवा नागरिकों को जन्मजात प्राप्त होते हैं मानव होने के नाते, मतलब मानव होने के नाते ऐसे अधिकार जो जन्मजात व्यक्ति या नागरिक को प्राप्त होते हैं उनको कहा जाता है मानव अधिकार। दोस्तों, इनकी सबसे पहले शुरुआत 10 दिसंबर 1948 को संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा से मानी गई है। बात यहां पर हम कर रहे हैं मानव अधिकार की, मूल या मौलिक अधिकार की बात नहीं कर रहे हैं। तो इनकी शुरुआत कब की गई है? 10 दिसंबर 1948 को संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा से। इसलिए मित्रों, प्रत्येक 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। मानवाधिकार, मानव अधिकार, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, इंपॉर्टेंट चीज है, यानी क्योंकि ये सीधा क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को। प्रत्येक 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं जो मौलिक अधिकार है उनकी मांग भारत में कब, कैसे, कब, किनके द्वारा उठाई गई और कब हमारे संविधान के अंदर मौलिक अधिकार है उनको सम्मिलित किया गया। दोस्तों, तो भारत में सबसे पहले मौलिक अधिकारों की मांग अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक के स्वराज विधेयक में की गई। यानी कि भारत के अंदर जो मौलिक अधिकार है उनकी सबसे पहले मांग किसने की है? सबसे पहले मांग की है बाल गंगाधर तिलक ने अपने स्वराज विधेयक के अंदर। कब की थी? अठारह सौ पंचानवे में। तो पहला क्वेश्चन, भारत में सबसे पहले मौलिक अधिकारों की मांग किसने उठाई? बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ पंचानवे में। 1925 में इंडिया कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ बिल में मौलिक, मौलिक अधिकारों को बनाया गया जो व्यवस्थित नहीं थे। यानी कि 1925 के अंदर जो इंडिया कॉमनवेल्थ बिल आया था उसके अंदर मौलिक अधिकारों को बनाया गया था, लेकिन ये क्या नहीं थे? व्यवस्थित नहीं थे, अपने तरीके से नहीं थे। आगे देखिए, अगस्त 1928, अगस्त 1928 के अंदर नेहरू रिपोर्ट, ये नेहरू जवाहरलाल नेहरू की नहीं है, मोतीलाल नेहरू की रिपोर्ट है।
में पहली बार भारत में भारतीय लोगों द्वारा व्यवस्थित 19 मौलिक अधिकार बनाए गए, लेकिन ये लागू नहीं हो पाए। मतलब जो नेहरू रिपोर्ट आई थी 1928 में, उसमें भारत में भारतीय लोगों के द्वारा मौलिक अधिकार बनाए गए थे 19, लेकिन इन जो ये मौलिक अधिकार थे ये भी क्या नहीं हो पाए, लागू नहीं हो पाए। 1931 में सरदार पटेल की अध्यक्षता में कांग्रेस का कराची अधिवेशन संपन्न हुआ, जिसमें कांग्रेस के द्वारा पहली बार प्रारूपित किया गया। किसको प्रारूपित किया गया है? मौलिक अधिकारों को। तो कांग्रेस ने पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग 1931 के अंदर कराची अधिवेशन के अंदर क्या की है, उठाई है दोस्तों। आगे देखिए, आगे हैं 1942 क्रिप्स मिशन ने मौलिक अधिकारों को भारत के संविधान में बनाए जाने का विचार रखा। यानी कि क्रिप्स मिशन जो 1942 में, उसने क्या किया, जो मौलिक अधिकार है उनको संविधान में बनाए जाने यानी शामिल किए जाने पर अपना विचार रखा था दोस्तों। बात करते हैं 1946 की, तो कैबिनेट मिशन की सिफारिशों के अंतर्गत भी भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को बनाए जाने का विचार रखा गया। जो 1946 के अंदर कैबिनेट मिशन बना, उसमें उसमें जो सिफारिशें थी उनके अंतर्गत भी क्या था कि जो मौलिक अधिकार है इनको भारतीय संविधान के अंदर बनाया जाए। तो मित्रों यहां से हम देखते हैं कि सबसे पहले अगर बात की जाए कि भारत के अंदर मौलिक अधिकारों को लागू किया जाए, इसकी मांग है वो कब कब और किस किस ने उठाई। तो सबसे पहले हमने देखा था कि अठारह सौ पंचानवे के अंदर बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज विधेयक के अंदर मौलिक अधिकारों की मांग उठाई। उसके बाद 1925 के अंदर इंडिया कॉमनवेल्थ बिल आया, उसके अंदर फिर 1928 अगस्त 1928 में नेहरू रिपोर्ट, और फिर 1931 के अंदर सरदार पटेल की अध्यक्षता में जो कराची अधिवेशन, कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ था, उसके अंदर इन मौलिक अधिकारों की मांग उठाई गई थी। अब यहां से देखिए मित्रों, हमने 1942 और 1946 के बारे में पढ़ लिया, तो नोट लगाकर क्या लिखा गया है। सबसे पहले मौलिक अधिकारों की मांग, यानी कि पूरे विश्व की बात हो रही है, 1215 ब्रिटेन में मैग्ना कार्टा अधिकार पत्र के अंतर्गत उठाई गई थी। सबसे पहले पूरे विश्व में 1215 में यह मांग उठी थी ब्रिटेन के अंदर, मैग्ना कार्टा अधिकार पत्र था उसके अंदर। इसी वजह से मौलिक अधिकारों को हमारे संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा आपके सामने। देखिए मित्रों, सत्रह सौ इक्यानवे में अमेरिका संविधान में कुछ संशोधन के अंतर्गत पहली बार लिखित मौलिक अधिकार बनाए गए।
क्या है कि जो हमारे देश है, पूरे देशों के अंदर सबसे पहले संविधान के अंदर किसने मौलिक अधिकारों को शामिल किया है? अमेरिका ने सत्रह सौ इक्यानवे के अंदर कुछ संशोधन किया और अपने संविधान के अंदर कुछ संविधान संशोधन करके लिखित मौलिक अधिकार अपनाए दोस्तों। इसलिए अमेरिका को मौलिक अधिकारों का क्या कहा जाता है? जन्मदाता कहा जाता है। क्वेश्चन बनकर आ सकता है कि मौलिक अधिकारों का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? अमेरिका। अमेरिका ने मौलिक अधिकार अपनाए थे सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में दोस्तों। अब बात करते हैं कि भारत के अंदर जो मौलिक अधिकार है वो संविधान में कैसे आए। तो देखिए मित्रों, भारत में जो मौलिक अधिकार है वो संविधान में, भारत में संविधान सभा ने मौलिक अधिकारों के निर्माण हेतु तीन समितियों का गठन किया था। एक समिति और दो उप समिति बनाई थी और इन इनको कार्य सौंपा गया था कि आप मौलिक अधिकार है उनको बनाइए। ये समितियां कौन-कौन सी थी, सीधा क्वेश्चन बनकर आ सकता है, इनमें से कौन सी समिति मौलिक अधिकारों के निर्माण की नहीं है। तो पहली थी मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति, जिसके अध्यक्ष बनाए गए थे सरदार पटेल। दूसरी समिति थी मौलिक अधिकारों से संबंधी उप समिति, जिसके अध्यक्ष बनाए गए थे जेवी कृपलानी। तीसरी समिति थी अल्पसंख्यकों से संबंधित उप समिति, जिसके अध्यक्ष बनाए थे एच सी मुखर्जी। मतलब संविधान सभा ने जो मौलिक अधिकारों के लिए तीन समितियों का गठन किया था वह थी मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति, दूसरी थी मौलिक अधिकारों से संबंधित उप समिति, तीसरी थी अल्पसंख्यकों से संबंधित उप समिति। ये तीन समितियां थी जिनको मौलिक अधिकारों को बनाने का कार्य सौंपा गया था दोस्तों। अब आगे देखिए, इन तीनों ने तथा इन सभी समितियों की सिफारिशों के आधार पर प्रारूप समिति में सात मौलिक अधिकार बनाए गए। अब ये सात मौलिक अधिकार, बहुत सारे साथी मांग उठाएंगे कि सर वर्तमान में हम पढ़ते हैं तो हमें छह ही मौलिक अधिकार। हाँ मित्रों, छह ही है, लेकिन हम जब की बात कर रहे हैं जब हमारा संविधान बना और संविधान के अंदर मौलिक अधिकारों को सम्मिलित किया गया था उस समय की। तो मित्रों सात मौलिक अधिकार उस समय बनाए गए थे। कौन सा मौलिक अधिकार हटाया गया वो भी हम बात करेंगे। समानता का अधिकार जो अनुच्छेद यानी आर्टिकल 14 से 18 में मिलता है। दूसरा था स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा था शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा था धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा था शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, छठा था संपत्ति का अधिकार और सातवां था संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये सात मौलिक अधिकार प्रारूप समिति में बनाए गए थे दोस्तों। अब मित्रों आपने यहां पे देखा है छह नंबर है संपत्ति का अधिकार, जिसके सामने मैंने क्रॉस मारा है, इसको हटा दिया गया है। क्यों, कैसे, कब हटाया गया, इसके बारे में जस्ट ही हम चर्चा करेंगे। पहले एक बार फिर देख लें छह मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। छह को हटा दीजिए और सातवां है संवैधानिक उपचारों का अधिकार दोस्तों। अब देखिए जो हमारा छह नंबर है यहाँ पे संपत्ति का अधिकार, इसको क्यों हटाया गया? संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ अठहत्तर हुआ उससे निरसित कर संविधान के भाग बारह के अनुच्छेद तीन सौ क में सामान्य अथवा कानून अधिकार के रूप में जोड़ा गया। जो संपत्ति संपत्ति का अधिकार था ना मित्रों, इसको मौलिक अधिकार से हटा के कानूनी अधिकार बना दिया, सामान्य कानूनी अधिकार इसको बना दिया गया। तो यहां से आपको याद रखना है जो हमारा भाग, भाग तीन के अंदर था, जो हमारा यहां पे संपत्ति का अधिकार, इसको किस में डाल दिया है? भाग बारह के अंदर। और भाग बारह का आर्टिकल कौन सा है? तीन सौ के आर्टिकल है, ये याद रखना है। सीधा कुछ हटके क्वेश्चन बनेगा तो वो इस प्रकार से बनेगा कि संपत्ति का अधिकार जो मौलिक अधिकार है, इसको भाग तीन से हटाकर कौन से भाग में संविधान के अंदर कानूनी अधिकार बनाया गया है? भाग बारह में। कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद तीन सौ क में दोस्तों। तो आ गया। अब बच्चे कितने हमारे सामने? छह मौलिक अधिकार बच्चे हैं। अब छह जो हमारे मौलिक अधिकार है उनके बारे में हम आराम से चर्चा करेंगे, एक एक के बारे में जो जो अनुच्छेद है उनके बारे में हम पढ़ते जाएंगे दोस्तों। हमारे जो मौलिक अधिकार है, अगर हम पहले मौलिक अधिकार की बात करें, समानता का अधिकार, वो अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अट्ठारह में वर्णित है, जबकि हमने शुरू में पढ़ा था कि मौलिक अधिकार बारह से लेकर पैंतीस तक अनुच्छेदों के अंदर वर्णित है। तो ये बताइए बारह और अनुच्छेद तेरह, इन दोनों अनुच्छेदों में क्या है, इसके बारे में हम देखते हैं। तो बात करते हैं अनुच्छेद बारह, आर्टिकल बारह की। एक का मतलब यहां पे आर्टिकल है मित्रों, शॉर्ट में लिखा गया है, आप अनुच्छेद बारह इसको समझ सकते हैं। इसमें दी गई है राज्य की परिभाषा। देखिए, राज्य में संसद, विधानमंडल, स्थानीय निकाय, प्राधिकारी शामिल है। इसके अंतर्गत भारत राज्य क्षेत्र और उसके बाहर काम करने वाले प्राधिकारी भी शामिल है। राज्य की परिभाषा कुछ इस प्रकार की दी गई है कि जो हम राज्य यहाँ पे यूज कर रहे हैं उसके अंदर चाहे संसद हो, चाहे विधानमंडल हो, चाहे स्थानीय निकाय हो, चाहे प्राधिकारी हो, सब शामिल है।
सब इसके अंतर्गत आएंगे। और दूसरी बात, चाहे हम राज्य, यहाँ पे राज्य, हम भारत देश को राज्य ही कह रहे हैं संविधान के अंदर, चाहे हम यहाँ पे राज्य में काम करें या किसी और जगह, हम उसके अंदर जो भी प्राधिकारी इस राज्य के हैं, चाहे वो बाहर जाकर काम करते हैं, लेकिन वो रहेंगे यहाँ के राज्य के ही प्राधिकारी दोस्तों। यह है आर्टिकल 12। बात करते हैं आर्टिकल 13 की। राज्य ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगा जो मौलिक अधिकारों को सीमित करता हो। मतलब कि राज्य कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकता है जो हमारे मौलिक अधिकारों को सीमित करता है, मौलिक अधिकारों को छेड़ता है, मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है या इनको छोटा करता है। यह है आर्टिकल 13 में जो मौलिक अधिकार है वो जैसे के तैसे बने रहेंगे दोस्तों। अब चलते हैं, सबसे पहले हमारा एक नंबर पे जो मौलिक अधिकार हमने देखा था वो था समानता का अधिकार, जिसका हम अध्ययन करेंगे अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक दोस्तों। तो समानता का अधिकार के अंदर सबसे पहले शुरू करते हैं अनुच्छेद 14 में। अनुच्छेद 14 में क्या कहा गया, देखिए, विधि के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समानता ब्रिटेन के संविधान से प्रेरित है। यानी अनुच्छेद 14 में है कि विधि कानून के समक्ष सभी समान है, और ये प्रेरित किससे हैं? ब्रिटेन के संविधान से ये प्रेरित है। और विधि का समान संरक्षण ये अमेरिका से प्रेरित है। मित्रों यहां से समझना है, विधि के समक्ष समानता और विधि का समान संरक्षण, दो चीजें हैं। एक तो ये देखिए विधि के समक्ष समानता, दूसरा है विधि का समान संरक्षण। दो चीजें निकल कर आ रही है कि विधि के समक्ष समानता ये तो ब्रिटेन के संविधान की है, और विधि का समान संरक्षण ये अमेरिका के संविधान की है दोस्तों। अब मित्रों यहां पे देखिए, समानता का सिद्धांत नकारात्मक सिद्धांत है, हर एक समान है ये बात है, लेकिन हर एक चीज में समान नहीं होते, नकारात्मकता आती है इससे। जबकि समान संरक्षण यानी कि सभी को संरक्षण समान दिया जाए, क्या किया जाए, सभी को समान संरक्षण दिया जाए, यह सिद्धांत क्या तार्किक रूप से हमें उचित लगता है। समान संरक्षण के अंतर्गत सकारात्मक भेदभाव संभव है। अगर हम सभी को समान संरक्षण देते हैं तो इसमें सकारात्मक भेदभाव संभव है, और ये कानून सार्वभौम कानून नहीं है, सार्वभौमिक कानून ये नहीं है दोस्तों। तो अनुच्छेद 14 की अगर हम बात करें तो इसमें विधि के समक्ष समानता या विधि का समान संरक्षण मिलता है। समानता का पहला अनुच्छेद अनुच्छेद 14। अब चलते हैं अनुच्छेद 15 में। मित्रों अनुच्छेद 15 बहुत बड़ा है क्योंकि इसके अंदर विभिन्न बातों का दिया गया है। तो देखिए आर्टिकल या अनुच्छेद 15(1 के अंतर्गत राज्य नागरिकों के साथ केवल धर्म, जाति, लिंग, मूलवंश, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा।
यानी अनुच्छेद 15 में अगर हम बात करें अनुच्छेद 15 भाग एक की, तो उसमें क्या है कि कोई भी राज्य अपने नागरिकों के साथ धर्म, जाति, लिंग, मूलवंश और जन्म स्थान इनके आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। चाहे किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किस कोई सा भी उसका लिंग हो, कोई सा भी उसका वंश हो, कहां का भी उसका जन्म स्थान हो, भेदभाव नहीं किया जा सकता है मित्रों। यह है आर्टिकल पंद्रह वन। बात करते हैं अनुच्छेद पंद्रह दो में, राज्य सार्वजनिक स्थलों के प्रवेश से किसी पर भी पाबंदी नहीं लगाएगा। जो भी सार्वजनिक स्थल है वहां पर किसी भी धर्म, जाति, लिंग, वंश या कहीं का जन्मा हुआ वहां पर प्रवेश कर सकता है, यानी सार्वजनिक स्थलों पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती है। अब सार्वजनिक स्थलों में जैसे होटल हो गया, मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया, कुआं हो गया, तालाब हो गया, उद्यान हो गया आदि सभी के लिए क्या रहेंगे, खुले रहेंगे। बात करते हैं अनुच्छेद पंद्रह तीन की। राज्य महिलाओं व बालकों की उन्नति के लिए विशेष संरक्षण प्रदान कर सकता है। मतलब कि राज्य जो महिला और जो बालक है उनकी उन्नति के लिए उनको विशेष अलग से संरक्षण प्रदान कर सकता है। बात करते हैं अनुच्छेद पंद्रह चार की। राज्य सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों को, यहां पे समझिए मित्रों, राज्य है जो सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से जो पिछड़े वर्ग है, जैसे एस सी, एस टी व अन्य जैसे ओबीसी है, एमबीसी है, वर्गों को उत्थान के लिए संरक्षण प्रदान कर सकता है। मित्रों ये चीज यहां पे समझनी है कि राज्य है जो सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों को, पिछड़े वर्गों को संरक्षण प्रदान कर सकता है, कौन से अनुच्छेद के अनुसार? यहां पर आपको सीधा यह भी पूछा जाएगा अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह, तो अनुच्छेद पंद्रह होगा सही। अनुच्छेद पंद्रह चार में यह लिखा गया है कि राज्य है वो सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से जो पिछड़े हैं उनको उनके उत्थान के लिए संरक्षण प्रदान कर सकता है, जो समानता का अपवाद नहीं होगा। अब यहां पे समानता का अपवाद क्यों? क्योंकि यहां पे जो पिछड़े हैं उनको तो संरक्षण दे रहा है, बाकी को संरक्षण राज्य नहीं दे रहा है, तो समानता तो नहीं आ रही है। मतलब अगर यह कानून में लिखा गया है कि कोई पिछड़ा है तो उसको ऊपर लाइए, उसका उत्थान कीजिए, लेकिन यह नहीं है कि यह समानता का जो कानून है उसका क्या होगा, अपवाद होगा, अपवाद नहीं होगा दोस्तों। इसे शिक्षण संस्थानों संस्थाओं में प्रवेश के आरक्षण से भी जाना जाता है, और यह क्वेश्चन आया हुआ है। शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के आरक्षण से कौन से अनुच्छेद को जाना जाता है? अनुच्छेद पंद्रह को जाना जाता है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अनुच्छेद पंद्रह पांच को। इसे तिरानवां संविधान संशोधन 2005 से जोड़ा गया है।
जो हमारा अनुच्छेद 15 का भाग 5 दिया गया है उसको तिरानवेवां जो संविधान संशोधन हुआ था 2005 में उसके द्वारा जोड़ा गया है। केंद्रीय शिक्षण संस्थान संस्थाने में भी एससी, एसटी, ओबीसी व अन्य वर्गों को आरक्षण दिया जाएगा। पहले राज्य की बात हो रही थी, अब जो केंद्र की संस्थाएं हैं उनके अंदर भी जो एससी है, जो एसटी है, जो ओबीसी है और या अन्य कोई वर्ग है तो उनको क्या दिया जाएगा? आरक्षण दिया जाएगा। इसमें अल्पसंख्यक संस्थाएं शामिल नहीं होगी। जो अल्पसंख्यक संस्थाएं हैं वो इसके अंतर्गत सम्मिलित नहीं की गई। यह था अनुच्छेद 15। आगे चलते हैं अनुच्छेद 16 की ओर। अनुच्छेद 16 एक, अनुच्छेद 16 एक में क्या कहा गया है? लोक नियोजनों में अवसरों की समानता। जो लोक नियोजन है उसके अंदर अवसरों की समानता कैसे? जैसे जैसे अनुच्छेद को हम पूरा पढ़ेंगे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पे अनुच्छेद 16 है वो लोक नियोजनों से संबंधित है। अनुच्छेद 16 वन है उसके अंदर लोक नियोजन में जो अवसर मिलते हैं उनमें समानता सभी के लिए समान होंगे। कैसे दोस्तों? अनुच्छेद 16 दो में देखिए, राज्य जाति, धर्म, लिंग, वर्ण, जन्म स्थान एवं निवास स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा सरकारी नौकरी प्रदान करते समय। लोक नियोजन या लोक यानी सरकारी नौकरी समझ लो आप, सीधा यही बात है। मतलब कि सरकारी नौकरी अगर प्रदान राज्य कर रहा है तो उसमें जाति, धर्म, लिंग, वर्ण, इस जन्म स्थान या निवास स्थान को लेकर किसी भी प्रकार का भेदभाव राज्य नहीं करेगा, यह कहा गया है 16 दो में। तो लोक नियोजन का अर्थ यहां से आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है शायद। बात करते हैं अनुच्छेद 16 तीन में, राज्य छोटी नौकरियों में किसी प्रांत विशेष के स्थानीय निवासियों को यदि उनका प्रतिनिधित्व सरकारी सेवाओं में उचित नहीं है तो उन्हें संरक्षण प्रदान करने के लिए कानून बना सकता है। ये कानून संसद तय करेगी। अनुच्छेद 16 का जो तीन भाग नंबर है ये क्या कह रहा है कि जो छोटी नौकरियां होती है राज्य के अंदर, उनके अंदर किसी प्रांत के जो निवासी है अगर उनका सरकारी जो सेवाएं हैं उनके अंदर बहुत कम है या उनका प्रतिनिधित्व बहुत ही कम है तो उनको कुछ विशेष प्रावधान देकर, उनको संरक्षण देकर उनको क्या है सरकारी सेवाओं में उनका प्रतिनिधित्व बढ़ा सकती है। ऐसा कानून है जो राज्य बना सकता है और ये कानून तय कौन करेगी? संसद करेगी दोस्तों। यह है अनुच्छेद 16 का तीन। आगे चलते हैं अनुच्छेद 16 का भाग चार में, राज्य एससी, एसटी, ओबीसी तथा अन्य पिछड़े वर्गों को सेवाओं में आरक्षण प्रदान कर सकता है। राज्य एससी, एसटी, ओबीसी या अन्य कोई भी वर्ग है उसको क्या कर सकता है?
जो सेवाएं हैं, राजकीय सेवाएं, उनके अंदर आरक्षण दे सकता है। ये भी क्या नहीं होगा, समानता का जो अपवाद नहीं माना जाएगा। समानता का अधिकार में दिया गया है उसका अपवाद इसको नहीं माना जाएगा। सरकारी नौकरियों में न केवल नौकरी में आरक्षण है बल्कि पदोन्नति में भी आरक्षण है। मतलब नौकरी में ही आरक्षण नहीं है, जब पदोन्नति होती है तो पद की उन्नति, उसमें भी क्या किया गया, आरक्षण की व्यवस्था की गई है। आगे देखिए, सर्वोच्च न्यायालय ने नवंबर उन्नीस सौ बानवे इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ केस में आरक्षण की अधिकतम सीमा 50% तय की है। उन्नीस सौ बानवे, समझिए यहां से ध्यान से, उन्नीस सौ बानवे, नवंबर उन्नीस सौ बानवे के अंदर इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ केस हुआ था, जिसके अंदर सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने जो आरक्षण है, जो S C, S T, O B C या अन्य वर्गों को दिया गया है, उसकी अधिकतम सीमा फिक्स की थी, वो की थी 50%। 50% से अधिक कोई सा भी राज्य आरक्षण नहीं दे सकता है। इससे अधिक आरक्षण 11 जनवरी 2007 के बाद अवैध समझा जाएगा। अगर कोई भी राज्य 50% से अधिक आरक्षण देता है तो 11 जनवरी 2007 के बाद वो क्या हो जाएगा, अवैध हो जाएगा, चाहे वह नवी अनुसूची का आरक्षण ही क्यों ना हो। नवी अनुसूची जैसे ही हम आगे अनुच्छेद पढ़ेंगे या अनुसूचियां पढ़ेंगे तो उनके अंतर्गत आपको मिल जाएगी। तो आपको समझ में आ गया कि कोई भी राज्य अधिकतम 50% आरक्षण ही दे सकता है। यहां पे देखिए, तत्कालीन वीपी सरकार ने ओबीसी को 27% आरक्षण दिया था, जो वर्तमान में 21% वैध है। वीपी सरकार बनी थी, वीपी मेनन सरकार, उसने ओबीसी को 27% आरक्षण दिया था। वर्तमान में ओबीसी को 21% आरक्षण क्या है, प्राप्त है। एसटी को 12% और एससी को 16% आरक्षण प्राप्त है। दोस्तों यह था अनुच्छेद 16। मित्रों, एक बार में अगर आपको समझ में नहीं आता है तो दूसरी बार क्लास अटेंड करें और अपने हस्तलिखित नोट्स बनाइए। चाहे क्लास देखो, चाहे आप जो हमारा ऐप है उसके द्वारा आप पीडीएफ को देखते हुए अपने नोट्स बनाइए, हस्तलिखित नोट्स बनाइए। इतना विश्वास दिलाता हूं कि पेपर यहीं से आने वाला है और आपका प्रश्न भी इनसे बाहर नहीं जाएगा। बस अगर आपको याद नहीं हो रहे हैं तो हस्तलिखित नोट्स बना लीजिए, आसानी से याद हो जाएंगे। आगे चलते हैं अनुच्छेद, अनुच्छेद 17 के अंतर्गत, आर्टिकल 17, छुआछूत अस्पृश्यता का अंत किया गया है। यानी कि आर्टिकल 17 है वो छुआछूत से संबंधित है, छुआछूत को बंद कर दिया गया, उसका अंत कर दिया गया। कैसे देखिए, भारत की संसद ने अस्पृश्यता निषेध अधिनियम 1955 बनाया, जिसमें उन्नीस सौ छिहत्तर में सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से फेरबदल किया गया। उन्नीस नब्बे में इसे दलित अत्याचार निषेध कानून बना दिया। वर्तमान में जाति सूचक शब्द बोलना भी दंडनीय अपराध है। मतलब अनुच्छेद जो सत्रह है उसके अंतर्गत भारत की संसद ने 1955 में अस्पृश्यता निषेध अधिनियम बनाया था, जिसको ही उन्नीस सौ छिहत्तर में सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम किया गया। बाद में उन्नीस सौ उन्नबे में इसको दलित अत्याचार निषेध कानून बना दिया गया। मतलब कि छुआछूत, कोई भी जाति है, कोई भी व्यक्ति है, उसके साथ छुआछूत नहीं होगी। किसी भी व्यक्ति को आप जाति सूचक शब्द, उसकी जाति को लेकर अगर आपको जाति सूचक शब्द बोलते हैं जिसमें उसको कष्ट होता है तो आपको अपराधी माना जाएगा। यह है अनुच्छेद सत्रह। बात करते हैं अनुच्छेद अठारह की, तो अनुच्छेद अठारह में है उपाधियों का अंत। जो भी उपाधियां हैं उनका अंत कर दिया गया। अब कहां कहां पर उपाधियां दी जा रही है वो भी देख लें। राज्य सैन्य क्षेत्र में तथा शैक्षणिक सामाजिक क्षेत्र में उपाधियां प्रदान कर सकता है। एक तो सैन्य क्षेत्र और शैक्षणिक क्षेत्र के अंदर राज्य क्या कर सकता है, उपाधियां प्रदान कर सकता है। उपाधि प्राप्त करता व्यक्ति अथवा नागरिक प्राप्त करने से पूर्व राष्ट्रपति की अनुमति अनिवार्य है। मतलब जो भी उपाधि प्राप्त कर रहा है वो नागरिक या व्यक्ति उपाधि प्राप्त करने से पूर्व राष्ट्रपति की अनुमति लेगा। चाहे उपाधि है, चाहे देसी हो, चाहे कैसी हो, विदेशी हो, देसी या विदेशी कोई सी भी उपाधि हो, राष्ट्रपति की अनुमति अनिवार्य है। उपाधि प्राप्त करता व्यक्ति इस उपाधि का प्रयोग अपने नाम से पूर्व नहीं करेगा, पीछे संभव है। अगर किसी व्यक्ति को उपाधि दे दी गई है सैन्य क्षेत्र या शैक्षणिक क्षेत्र में, तो उस उपाधि का प्रयोग करता है, उसके अगर अपने नाम के पहले लगाएगा तो वो गलत है, अपने नाम के पीछे उस उपाधि को वो लगा सकता है। दोस्तों यह था हमारा समानता का अधिकार जो अनुच्छेद चौदह से अठारह में हमने पढ़ा है। आगे चलते हैं मित्रों दूसरे अधिकार की ओर। दूसरा मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार हमारा अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 में वर्णित है। तो अनुच्छेद 19 से 22 हम अध्ययन करेंगे। सबसे पहले चलते हैं अनुच्छेद 19 में। इसमें छह प्रकार की स्वतंत्रताएं शामिल है। इसमें जो राज्य के नागरिक है उनको छह प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई है। पहली स्वतंत्रता देखिए अनुच्छेद एक एक के अंतर्गत दी गई है। किसकी है? भाषण, अभिव्यक्ति और बोलने की स्वतंत्रता। भाषण देने, अपनी अभिव्यक्ति या बोलने की स्वतंत्रता दी गई है अनुच्छेद 19 में।
अनुच्छेद 19 के ए वन के अंतर्गत ये सुविधा दी गई है। इसमें प्रेस एवं मीडिया की स्वतंत्रता भी क्या है, शामिल है। प्रेस और मीडिया, न्यूज मीडिया, इनकी भी स्वतंत्रता इसी के अंतर्गत आती है। इसमें झंडा फहराने का अधिकार जो 2004 में मिला वो भी शामिल है। इसमें शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन का भी क्या की गई है, स्वतंत्रता दी गई है कि आप शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन कर सकते हैं, हड़ताल आप नहीं कर सकते हैं दोस्तों। इसमें सीमित संदर्भ में आरटी 2005 सूचना का अधिकार, जो सूचना का अधिकार हमें 2005 में मिला था वो भी इसके अंतर्गत आता है, वो भी स्वतंत्रता हमें दी गई है, लेकिन सीमित दी गई है। आगे देखिए, नोटा का अधिकार 2013 में शामिल किया गया, वो भी किसके अंतर्गत आता है, वो भी उन्नीस वन ए के अंतर्गत हमें स्वतंत्रता दी गई है कि हम नोटा का यूज कर सकते हैं चुनाव के समय दोस्तों। आगे बात करते हैं उन्नीस वन बी के अंतर्गत क्या क्या दिया गया है। बिना अस्त्र शस्त्र के सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। अगर आप कोई सम्मेलन कर सक, कर रहे हैं तो उसके अंदर आप अस्त्र शस्त्र नहीं ले जा सकते। अपवाद इसके अंदर है, सिख कृपाण धारण कर सकते हैं, क्योंकि ये उनका धर्म से जुड़ा हुआ मामला है, तो सिख समुदाय है वो अपनी कृपाण धारण कर सकते हैं, बाकी कोई भी अस्त्र शस्त्र आप सम्मेलन में नहीं ले जा सकते। बिना अस्त्र शस्त्र के आप क्या कर सकते हैं, सम्मेलन कर सकते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं अनुच्छेद 19 के, अनुच्छेद 19 के वन सी के अंतर्गत देखिए संघ बनाने की स्वतंत्रता, आप संघ बना सकते हो। देखिए कैसे, अपवाद कौन नहीं बना सकता, सेना नहीं बना सकती, पुलिस संघ नहीं बना सकते, अर्धसैनिक बल संघ नहीं बना सकते, गुप्तचर जो संस्थाएँ वो भी संघ नहीं बना सकती, जो वेश्याएँ वो भी संघ नहीं बना सकती। ये क्या नहीं बना सकती है, संघ नहीं बना सकती है। लेकिन एक जो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रावधान इसके अंतर्गत है वो ये है, सहकारी समितियाँ यानी सहकारी संघ की स्थापना का प्रावधान संतानवां संविधान संशोधन 2011-12 से मिला है। यानी सहकारी समितियाँ बन सकती है, सहकारी संघ बनाए जा सकते हैं। 2011-12 जो संतानवां संविधान संशोधन हुआ उसके द्वारा इसके अंतर्गत जोड़ा गया। आप संघ बना सकते हो इनको छोड़कर, सेना, पुलिस, अर्धसैनिक बल, गुप्तचर, गुप्तचर जो संस्थाएँ हैं और वैसे ये संघ नहीं बना सकती। आगे चलते हैं अनुच्छेद वन डी के अंतर्गत उन्नीस वन डी, बिना बाधा के भारत में भ्रमण करने की स्वतंत्रता। आप बिना किसी बाधा के पूरे भारत में भ्रमण कर सकते हैं, लेकिन आप कानून की पालना करते हुए, कानून को तोड़कर भारत में भ्रमण आप नहीं कर सकते। आगे चलते हैं उन्नीस वन ई के अंतर्गत स्थायी रूप से आवास बसने की स्वतंत्रता। स्थायी रूप से आप कहीं पर भी आवास यानी बस सकते हैं, समझे मित्रों।
जब यह कानून बना था उस समय जे एंड के में स्थायी संपत्ति कार्य करने का अधिकार शेष भारतीयों को नहीं था, जो वर्तमान में क्या हो गया है, प्राप्त हो गया है। आगे देखिए उन्नीस वन एफ के अंतर्गत संपत्ति अर्ज, अर्जित करने की स्वतंत्रता, समझिए यहां से थोड़ा सा ध्यान, संपत्ति अर्जित करने की स्वतंत्रता थी लेकिन इसको निरसित कर दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा और अनुच्छेद तीन सौ क में इसको कानून बनाकर जोड़ दिया गया। आगे चलिए उन्नीस, उन्नीस वन जी के अंतर्गत, उन्नीस वन जी व्यवसाय, वृत्ति, आजीविका और नौकरी की स्वतंत्रता। आप कोई भी व्यवसाय, वृत्ति या आजीविका कैसे करते हैं या नौकरी करते हैं तो उसकी आपको स्वतंत्रता दी गई है अनुच्छेद 19 के अंतर्गत दोस्तों। अब आगे देखिए मित्रों, आगे देखिए अनुच्छेद 2 से अनुच्छेद 7 तक, अनुच्छेद उन्नीस दो और अनुच्छेद उन्नीस सात, अनुच्छेद उन्नीस दो से अनुच्छेद उन्नीस सात तक इन सभी स्वतंत्रताओं पर राज्य तार्किक उचित युक्ति युक्त प्रतिबंध लगा सकता है। जैसे सामाजिक सदाकार, देश की एकता, अखंडता या अंतर्राष्ट्रीय संधि एवं समझौते के लिए जो हमें स्वतंत्रता अनुच्छेद 19 में दी गई है, 19 पर इन सभी पर राज्य है जो तार्किक या उचित या युक्ति युक्त प्रतिबंध लगा सकता है। या तो कोई सामाजिक सदाचार हो, देश की एकता या अखंडता की बात हो, अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौता हो, उस समय दोस्तों। आगे चलते हैं अनुच्छेद 20 की ओर। देखिए मित्रों अनुच्छेद 20, कुछ दशाओं में अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार। कुछ ही दशाओं के अंदर आप अपराध में दोष सिद्धि है तो उनमें संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार हमें दिया गया अनुच्छेद 20 में। अब इसके अंदर देखिए बीस वन के अंतर्गत अपराधों का भूतलक्षी प्रभाव लागू नहीं होगा। भूतलक्षी देखिए यहां पे कोई भी अपराधी है उस पर कानून कार्रवाई कर रहा है, केस चल रहा है, अर्थात प्रचलित समय में लागू कानून से ही प्रचलित अपराध के लिए दंड दिया जाएगा। जब उसने अपराध किया है उस समय चाहे कोई सा भी कानून चालू हो, लागू हो, उससे उसको दो साल या तीन साल बाद वो कानून हट गया, नया कानून आ गया है, तो पुराने कानून से उसको दंडित नहीं किया जाएगा, नए कानून के तहत ही उसको दंडित किया जाएगा। यह है पहला। दूसरा देखिए 20 के अंदर दो स्वतंत्र, 20 के अनुच्छेद 20 में दो नंबर, एक जैसे अपराधों के लिए एक सर्वोच्च दंड का प्रावधान।
एक जैसा अपराध है अगर दो का, तो उनको एक जैसा ही सर्वोच्च दंड दिया जाएगा। अलग-अलग दोनों को, अगर अपराध दोनों का समान है तो दोनों को अलग-अलग दंड नहीं दिया जा सकता है दोस्तों। अनुच्छेद बीस तीन के अंतर्गत देखिए, स्वयं को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए विवश नहीं किया जाएगा। आप किसी को उसके ही विरुद्ध गवाही देने के लिए विवश नहीं कर सकते, यह भी स्वतंत्रता हमें दी गई है अनुच्छेद 20 के द्वारा दोस्तों। आगे चलते हैं अनुच्छेद 20 के बाद में अनुच्छेद 21 की ओर दोस्तों। अनुच्छेद 21 प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। समझिए मित्रों यहां पे क्या क्या है, आराम से समझना। राज्य किसी भी व्यक्ति अथवा नागरिक को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही उसके जीवन जीने से वंचित कर सकता है, उसके प्राण ले सकता है। यह नहीं है कि राज्य जब चाहे जैसे चाहे अपने मन से किसी भी व्यक्ति के प्राण ले नहीं ले सकता। जो कानून है उस कानून की प्रक्रिया के द्वारा ही किसी व्यक्ति को उसके जीवन जीने से वंचित राज्य कर सकता है, उसके प्राण ले सकता है दोस्तों। मतलब कानून के अंतर्गत रहकर ही राज्य अपना कार्य कर सकता है। अनुच्छेद 21 में गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है, जिसमें मानव अथवा व्यक्ति के सर्वांगीण विकास शामिल है। तो मानव यानी मौलिक अधिकार हमने पढ़े थे, जिसके अंदर था कि जीवन जीने में सर्वांगीण विकास, जीवन का सर्वांगीण विकास। तो यहाँ पे क्या चीज का है कि मानव या व्यक्ति हो उनका सर्वांगीण विकास अनुच्छेद 21 में शामिल किया गया है और कोई भी व्यक्ति या मानव है वो अपना गरिमापूर्ण जीवन जी सकता है दोस्तों। 1978 में मेनका गांधी बनाम भारत संघ केस में सर्वोच्च न्यायालय ने इसकी बड़ी व्याख्या की थी। कैसे की थी देखिए मित्रों, जो मेनका गांधी बनाम भारत संघ केस हुआ था उनके अंदर क्या-क्या व्याख्या की गई। जैसे आश्रय प्राप्त करने का अधिकार दिया गया, नींद लेने का अधिकार है, विदेशी यात्रा पर जाने का अधिकार है, हथकड़ी लगाने के विरुद्ध अधिकार। अगर कोई व्यक्ति ने अपराध किया है तो वो अगर चाहता है कि उसको हथकड़ी ना लगाई जाए, वो आपस में साथ चलेगा तो उसको प्राप्त है कि उसको हथकड़ी ना लगाई जाए। मानवीय प्रतिष्ठा के साथ जीने का अधिकार, वह अपनी जो प्रतिष्ठा है उसके साथ जीवन जी सकता है, उसका भी उसको अधिकार है। सार्वजनिक रूप से फांसी न दिया जाने का अधिकार, किसी भी व्यक्ति को अगर फांसी की सजा होती है तो उसको सार्वजनिक रूप से फांसी नहीं दी जाएगी। निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार, किसी भी व्यक्ति को निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार है दोस्तों। अब मित्रों 2017 से इसमें और जोड़े गए, क्या क्या जोड़े गए? निजता का अधिकार, इच्छा मृत्यु का अधिकार और तीन तलाक निषेध।
ये तीन जो अधिकार है वो 2017 से अनुच्छेद 21 के अंतर्गत हमें स्वतंत्रताएं दी गई दोस्तों। अब मित्रों हमने अनुच्छेद 21 के बारे में पढ़ा, अब अनुच्छेद 21 एक के अंतर्गत देखते हैं क्या दिया गया है। शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार। अनुच्छेद 21 एक के अंतर्गत हमें दिया गया है शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार। राज्य 6 से 14 वर्ष के बालकों को अनिवार्य निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा प्रदान करेगा। मतलब जब ये 21 ए हमारे संविधान मौलिक अधिकारों के अंदर जोड़ा गया उस समय कि राज्य वह 6 से 14 वर्ष के बालकों को अनिवार्य निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा क्या कराएगा, उपलब्ध या प्रदान करेगा। दोस्तों शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 बनाया गया, जिसे 1 अप्रैल 2010 से जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत में लागू किया गया था। जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 है यह लागू हुआ था 1 अप्रैल 2010 को जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत के अंदर। दोस्तों वर्तमान में जम्मू कश्मीर में भी इसको लागू कर दिया गया है। तो 21 एक के अंतर्गत क्या है, शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार। 6 से 14 वर्ष प्राथमिक शिक्षा, 6 से 14 वर्ष के मध्य के जो बालक है प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करेंगे और यह राज्य का अधिकार होगा कि उनको निःशुल्क शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध करवाए। नोट, अनुच्छेद 21 ए में शिक्षा का शिक्षा अधिकार है। आर्टिकल 45 यानी अनुच्छेद 45 में शिक्षा की नीति राज्य बनाएगा और अनुच्छेद इक्यावन ए में प्राथमिक शिक्षा दिलाना माता-पिता का कर्तव्य होगा। तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, अभी बता रहा हूं, सीधा इनसे बन सकता है। शिक्षा अधिकार है, शिक्षा की नीति राज्य बनाएगा या प्राथमिक शिक्षा माता-पिता अपने बच्चों को देंगे या कर्तव्य होगा उनका, तो ये कौन से अनुच्छेद में कही गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सभी प्रावधान छियासीवें संविधान संशोधन 2002 से अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने बनाए। मतलब जो ये प्रावधान है आर्टिकल 21 ए, आर्टिकल 45 और आर्टिकल इक्यावन ए, ये तीनों के तीनों प्रावधान है जो छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में बनाए गए थे दोस्तों। ये था हमारा अनुच्छेद 21। स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर हमारा नेक्स्ट और अंतिम जो अनुच्छेद है स्वतंत्रता का अधिकार, वो है आर्टिकल 22, अनुच्छेद 22। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार। कुछ दशाओं के अंदर आप गिरफ्तारी से क्या कर सकते हैं, संरक्षण प्राप्त करने का आपको अधिकार दिया गया है। इसमें निवारक निरोध प्रावधान भी शामिल है। अब देखिए मित्रों, यहां पर एक एक चीज को समझिए। बाईस से अनुच्छेद बाईस एक के अंतर्गत गिरफ्तारी के कारण जानने का अधिकार है। आप किसी भी व्यक्ति को अगर गिरफ्तार करने जा रहे हैं तो वो कारण जान सकता है कि उसको गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। बिना किसी कारण के आप किसी व्यक्ति या नागरिक को गिरफ्तार नहीं कर सकते। बात करते हैं अनुच्छेद बाईस दो की। 24 घंटे के 24 घंटे में नजदीक के न्यायालय में ले जाने का अधिकार। अगर आपने किसी व्यक्ति को किसी अपराध के अंतर्गत गिरफ्तार किया है तो 24 घंटे के अंदर उसको न्यायालय में पेश करना कर्तव्य होगा राज्य का दोस्तों। इसमें यात्रा व अवकाश का समय शामिल नहीं है। यह अधिकार निवारक निरोध व शत्रु देश के नागरिकों को प्राप्त नहीं है। मित्रों 24 घंटे में किसी को अगर आपने गिरफ्तार किया है तो उसको न्यायालय में पेश करें, लेकिन अगर आप उसको कहीं से गिरफ्तार करके आप यात्रा करके पहुंच रहे हैं और 24 घंटे से ऊपर हो रहा है तो वो समय आपका नहीं गिना जाएगा। यात्रा का समय और अवकाश का समय इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। इसके साथ निवारक निरोध व शत्रु देश के कोई अगर नागरिक है तो उनको यह प्राप्त नहीं है कि उनको 24 घंटे में आप न्यायालय में पेश करें, आगे भी उनको आप अपने पास रख सकते हैं। अब बहुत सारे साथी मांग उठाएंगे, सर ये निवारक निरोध क्या है, आगे आ जाएगा, इनके बारे में देखिए। बात करते हैं अनुच्छेद 22(3 में पसंद का वकील करने का अधिकार। अगर आपने किसी को गिरफ्तार किया है 24 घंटे में उसको आपने न्यायालय में पेश कर दिया है तो वो अपनी पसंद का क्या कर सकता है, वकील कर सकता है। आगे देखिए अनुच्छेद 22 के 4 से 7 तक निवारक निरोध कानून कानूनों का वर्णन है, जिसमें गिरफ्तार किसी व्यक्ति को कम से कम 3 महीने तक निरुद्ध बंदी रखा जा सकता है। अगर निवारक निरोध कानून के तहत किसी को गिरफ्तार व्यक्ति को किया जाता है तो उसको गिरफ्तारी के बाद कम से कम 3 महीने तक बंदी रखा जा सकता है। इससे अधिक के लिए एक समिति का गठन किया जाता है अथवा संसद इसकी अवधि बढ़ा सकती है। अगर किसी व्यक्ति को आपने निवारक निरोध कानून के तहत गिरफ्तार किया 3 महीने तक तो आप उसको बंदी रख सकते हैं, इससे अधिक रखना चाहता है तो आपको समिति बनानी पड़ेगी उसकी रिपोर्ट के अनुसार, या फिर संसद है जो इस अवधि को बढ़ा सकती है। दोस्तों अब बहुत सारे साथी है उनके सामने आ गया ये निवारक निरोध है क्या। तो चलिए मित्रों बात करते हैं निवारक निरोध की। समझिए यहां से निवारक निरोध क्या है। निवारक निरोध का अर्थ किसी व्यक्ति को अपराध करने से पूर्व गिरफ्तार करना। अब अपराध करने से पूर्व तो वो कारण जानेगा, लेकिन मित्रों वो कुछ ऐसी गतिविधियों में संलिप्त हो जिनसे पता लगता है कि यह व्यक्ति भविष्य में अपराध करने वाला है, वो होता है क्या, निवारक निरोध के तहत गिरफ्तारी। ये समवर्ती सूची का विषय, राज्य व केंद्र इस पर दोनों के दोनों क्या है कानून बना सकते हैं। भारत में निम्न कानून इसके अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत? निवारक निरोध के अंतर्गत। निवारक निरोध विधि 1950, MISA आंतरिक सुरक्षा कानून उन्नीस सौ इकहत्तर से अठहत्तर, विदेशी मुद्रा संरक्षण एवं तस्करी निषेध कानून उन्नीस सौ अठहत्तर, आतंकवाद एवं विध्वंसक निषेध कानून टाडा 1985 से पंचानवे, आतंकवाद निषेध कानून पोटा 2002 से 2004, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एनएसए 1980 से वर्तमान तक, गैर कानूनी गतिविधि निवारक अध्यादेश कानून 2004 से 18 व लगातार प्रभावी। अगर इन कानूनों या इनके साथ कोई व्यक्ति काम कर रहा है, ऐसे अपराध कर रहा है, तो उसको अपराध करने से पूर्व गिरफ्तार किया जा सकता है। दोस्तों, यह था हमारा अनुच्छेद नंबर 22। आज हमने समानता व स्वतंत्रता का अधिकार देखे। नेक्स्ट हमारी जो क्लास रहेगी क्लास नंबर 6, उसमें बाकी जो हमारे चार अधिकार बचे हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन मित्रों, इससे पहले आपसे आशा रखता हूं कि कमेंट करके बता दें कि मौलिक अधिकारों की पहली क्लास आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।